बात जब 1990 से 1995 के आसपास की आती है और जब हम बात करें खासकर कुछ होरर मुविया सूज की तो वहाँ पर हम जादतर हम लोगों को याद आता है वो आहट याद आता है आप बीती याद आता है या फिर जो रामसे ब्रोदर्स है उनकी मुवियों के बारे में हम लोगों को बात करेंगे अभी एक ऐसे सो के बारे में जिसने आहड और आप बीती को भी पीछे छोड़ दिया था है और आप सकते हो कि रामसे प्रोदर्स का वो पहला होरर सो था जिसको की उनका प्लान था कि इसके जो सो है इसके हम जादा एपिसोड नहीं करेंगे बस 24 से 30 एपिसोड के असपास की उनके प्लानिंग थी लेकिन फिर इसको चार साल या साथ साल में भी इस सो को चलाया गया इस सीरियल को चलाया गया जी टीवी पर पहले अगर बात करेंगे नाइट डिश के दसक में बहुत सारे ऐसे सो थे जिनको की बच्चे नहीं देख पाते ये फिर एक ऐसा सो निकल के आया लगबा लगबा 1993 से 1995 के आसपास जिसका नाम था जी होरर सो इसको देखने के बाद आप बोल सकते हो कि एक बार को जो बड़े बड़े बच्चे थे उनकी भी सिट्टी पिट्टी गुल हो जाती थी लेकिन अगर बात करें हम ऐसे सो के बार जो कि एक तरीके साब बोल सकते हो वह वाला टाइम एक मास्टरपीस मुवी और मास्टरपीस सीरियल्स का एक टाइम था जी होरर सो के उपर कही सारी एफाई आर होई थी उस टाइम पर कुछ लोगों का मानना था कि यह जो सुआ यह अंद्विसवास को पढ़ावा देता है मुश्टली अगर बात करें हम तो इस सो का कुछ दिनों के बाद नाम वदल दिया और इसका जो नाम हो गया था जी हरोर सो के बाद इसका नाम कर दिया था अन्होनी सायद में भी मेरको ऐसा लग रहा है अन्होनी ही था इसका नाम तो कितने लोग ने वह सेथ सो देखा था तो ताइम पर या फिर अभी भी देख रहा हूं या फिर आप Google कर लो या फिर YouTube पर जाके अगर आप देखोंगे तो कहीं न कहीं लगता है लेकिन अभी के टाइम पर हम देखेंगे तो अभी के टाइम पर क्या VFX लेवल काफी हाई हो गया है बड़ी बड़ी कंपनी आ गई है सिस्टम हो गए है बहुत अच्छे अच्छे लेकिन वो टाइम एक वो टाइम था जब लोगों को मुश्ट लीग है सिनेमे के बारे में भी कुछ ज़्यादा पता ही नहीं था ये उस टाइम की बात है अभी के लिए आज के लिए इस वीडियो में तना ही मिलते हैं बहुत देख नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ तब तक के लिए बाय